नमस्कार दोश्तों मैं ससी मिसरा मेरे कीचेन में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ जो की है मुंग दाल के दही बड़े उरद दाल के दही बड़े तो आप बना कर खाते ही हैं लेकिन मैं आप लोगों को यह मुंग दाल के दही बड़े बना कर दिखाऊंगी बहुत ही जटपट बनने वाली रेसिपी है यह तो इसके लिए हम पहले सबसे पहले इंग्रीडियन्स शेक कर लेंगे मैंने यहां पर दही बड़े बनाने के लिए इस कप से एक कप मुंग दाल लिया जो कि मैंने 5 गहांते पहले इसको भीगो के चान कर ले लिया है और इस कप से मैंने ठाई कप दही लिया है झाए अर्ब चाय पीने वाला जो कप होता है। ऐसे, फन में तूब कप एक कप मुधंग दायी कप दभी ले सकते हैं और य horrific कप से कप से धाई कप दही ले सकते हैं और फिलिंग के लिए मैंने 10-12 किश्मिस लिए और मुंग दाल पीसने के लिए आधा कप पानी लिया है मैंने तो चलिए पहले हम बनाने की त्यारी कर लेते हैं पीस लेंगे पीस का रेड़ी है अब इसमें हम डालेंगे एक पिंच हिंग यानि एक चुटकी हिंग और हाग टीए स्पून नमक डालेंगे आप चाहें तो इसमें हरी मीच और धन्यापती डाल सकते हैं लेकिन मैं यहां नहीं डाल सकती मैं नहीं डाल रही हूं मैं प्लेन बना रही हूं एस पैचुला या विसकर के सायता से इसका हम इसको हम अच्छे से मिक्स करके फेटेंगे फेटना है ताकि यह फ्लपी और स्मूध बन जाए इसमें हमारा कूल टाइम लगा है साथ मीनट इसकी कंसिस्टेंसी देखिए स्मूध और फ्लपी हो गया है एक हम कटोरी लेंगे छोटी सी बैटर में से निकाल कर हम इसमें डालेंगे देखिए यह उपर आ जाता है तो समझ लिए हमारा बैटर बहुत ही अच्छे से बन गया है अब हम बड़े तलने की त्यारी कर लेंगे तेल डाल दिया है तेल भी अच्छे से गरम हो चुका है और बड़ो को पानी में डालने के लिए मैंने यहां पर एक पैन में पानी रख दिया है और उसमें एक चुटकी हिंग डाल दिया है आनी में उबाल आ चुका है अब हम गैस आफ कर देंगे और बड़े के तलने की त और डालेंगे इसमें एक किस्मिस और बैटर को तेल में डालेंगे हम इसे हमारा से पच्छा आएगा जाल सकते हो तो मैं आपको एक हाथ से भी डाल कर दिखा रही हूँ यह देखिए इसमें एक हम डालेंगे किसमीज और इसको भी हम यह देखिए मैंने दो तरस से आपको दिखाया है और ध्यान रहे गैस हमारा गैस का जो फ्लेम है लो पर ही रहेगा गोल्डेन फ्राई हो चुके हैं अब इसको हम गरम पानी में निकाल कर डाल देंगे और इसको हम बीच बीच में डीप करते रहेंगे ताकि यह अंदर जाए मिनट के लिए पानी में ही भीगे रहने देना है उसके बाद इसको हम निकालेंगे हो गया है 30 से 40 मिनट के लिए मैंने इसको पानी में रखा था उसके बाद पानी से इसको निकाल कर अच्छे से निचोड लिया है और निचोड कर एक प्लेट में इसको रखेंगे अब इसकी करेंगे हम गानी सी तो उसके लिए यह फेटा हुआ फेटा हुआ दही है तो सबसे पहले हम इसके उपर दही डालेंगे जीरा पाउडर काला नामा यह अपने स्वाद की साफ से डाल सकते हैं उसके बाद हम डालेंगे कस्मीरी लाल मिर्ज अब डालेंगे हम अपनी यह इंगली की मिठी चटनी अपनी आप डालेंगे यह हरी चटनी धनिया वाली अधर और तो आप भी ट्राइक करें उमीद करती हूं कि आपको यह रेसिपी बहुत ही पसंद आई होगी अगर आज का वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल की पूस्ट को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद